आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चावल के आटे की इतनी टेस्टी और मज़ेदार recipe, जिसे आप एक बार बनाएँ और आराम से महीनों तक खाएँगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बन के तैयार होता है, जिसके लिए मैंने आधा कप चावल का आटा ले लिया है। आपको जितना बनाना हो उतनी क्वांटिटी में सभी चीज़ों को ले सकते हैं। अब हम इसमें दो चम्मच सूजी डाल देंगे। साथ में इसमें दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट डाल देंगे। ये थोड़े से मोटे वाले कोकोनट हैं, अगर आप चाहें तो बारीक वाले भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास हो। साथ में तीन चम्मच इसमें मैंने चीनी डाल दिया है, जितना आप मीठा पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी डालने से मोयन बहुत अच्छा होता है, क्रिस्पी बहुत ज़्यादा ही बनता है और टेस्ट तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप घी से इसमें मोयन लगाएँ, बहुत ज़्यादा अच्छे बनेंगे। अब हमें इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि सभी चीज़ें अच्छे से मिलजुल जाएं और जितने अच्छे से मिक्स करेंगे हमारी जो recipe है उतनी ज़्यादा क्रिस्पी, उतनी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। और घी से मोयन दे रही हूँ तो इसमें खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी इस समय। और देख सकते हैं मैंने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है, कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है इसका। अब हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका सख्त डो लगा के तैयार करना है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगता है, पाँच से छः चम्मच पानी में ये पूरा जो डो है मैंने लगा के तैयार कर लिया था। बहुत थोड़ा सा पानी डाला था क्योंकि हमें इसका सॉफ्ट डो नहीं लगाना है, हार्ड सा ही डो लगा के तैयार करना है ताकि सभी चीज़ें बस एक जगह अच्छे से इकट्ठा हो जाएं, उतना ही हमें डो लगाना है। और यह देख सकते हैं मैंने इसे मसल मसल की सारी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा कर लिया। बहुत ज़्यादा आपको इसे गूँथना भी नहीं है कि एकदम गूँथ के स्मूथ नहीं करना है, बस सारी चीज़ें एक जगह इकट्ठा कर लें। और ये देख सकते हैं अच्छे से बाइंड हो रहा है, सारी चीज़ें एक जगह इकट्ठा हो गई हैं, डो हमारा रेडी है। अब हम इससे छोटे-छोटे खजूर बना के तैयार कर लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग थोड़े छोटे बड़े जो भी आप डिज़ाइन शेप देना चाहते हो वैसे दे सकते हैं। मेरे पास ऐसा कुछ तो था नहीं जिससे मैं डिज़ाइन दूँ, तो मैंने जो भी मुझे <laughs> घर में मिला मैं उसी से डिज़ाइंस पहले तो सबसे ऐसे सबके पेड़े बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ईज़िली ये बन के तैयार हो जाते हैं। और अगर आप इसे बनाएंगी किसी को भी नहीं पता चलेगा कि आपने इसे चावल के आटे से बनाया, इतना ज़्यादा क्रिस्पी बनता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब यहाँ मैंने जो <laughs> छिलनी होती है आलू छीलने वाली उसको लिया और मैं उसी से डिज़ाइन बना रही हूँ और इससे बहुत सुंदर सा ऐसे डिज़ाइंस बन के तैयार हो जा रहा था। तो इसी तरीके से सारे खजूर पे डिज़ाइंस बना के तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही फटाफट बन के तैयार होता है, इसमें टाइम बहुत कम लगना है और बहुत लंबे समय तक ये चलने वाली चीज़ें आप एक बार बना के रख लें, बच्चों को तो ये बहुत पसंद आएगा। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए तेल बिल्कुल हल्का गर्म होना चाहिए। इसे लो फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। जितने आ, कम फ्लेम पे फ्राई करेंगे उतना ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो इसे फ्राई करने में एक बार में छः से सात मिनट का समय लग जाता है, थोड़ा टाइम लगता है बट बहुत अच्छे बन के तैयार होते हैं। एक साइड से जैसे ये सिक जाएंगे इसे हम पलट लेंगे। हमें इसे पलट पलट कर दोनों साइड से अच्छे करारे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। और यहाँ देख सकते हैं बहुत प्यारा सा कलर आ गया, एकदम सुनहरा कलर आ गया है। तो अब हम निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है वरना ये जल जाएंगे। तो फटाफट से इसे निकाल लेंगे।
देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आया और बहुत ही ज़्यादा अच्छे बने। आ, मैंने फ़र्स्ट टाइम चावल के आटे से बनाया है बहुत, क्योंकि पहले मैं इसकी recipe ऑलरेडी आप सभी के साथ शेयर की हूँ, तब मैंने गेहूँ के आटे से बनाया था, अब मैंने चावल के आटे से बनाया और मुझे मतलब चावल के आटे का बहुत ज़्यादा टेस्टी लगा, खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और इस बैच की खजूर मैंने फ्राई कर ली है। इसी तरीके से हम जो बाकी बचे हुए खजूर है उसे भी फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारा बहुत ही क्विक और इजी सा snacks जो है बन के तैयार हो जाता है। कभी भी आपको खाने को मन करे एक बार बना लीजिए और लंबे समय के लिए स्टोर करके आप रख सकते हैं, ट्रैवल वगैरह में भी लेके जा सकते हैं। तो आप भी इस राइस फ्लोर की खजूर की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ ऐसी ही एक नए मज़ेदार recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.